साल 1995 में आई फिल्म दिलवाले दुननिया ले जाएंगे से लोगों के दिलों में राज करने वाले शाहरुख खान अपनी रियल लाइफ की दुननिया गौरी को ढूनते ढूनते दिल्ली से मुंबई पहुच गया और गौरी से शादी करने के लिए जितेंद्र भी बन गया है आपको जानकर हैरानी होगी कि शादी के वक्त बॉलिवुट के किंग यानि शारुख खान के पास पहनने के लिए सूट तक में दो नवंबर 1965 को दिल्ली में पैदा हुए शारुख खान ने महनत के दम पर बॉलिवुट की दुनिया में अपनी अलग पहचान बनाई हंस राज पॉलिस से बढ़ाई की बचपन में शारुख खान राम लीला में बंदर का रोल करते हैं जब एक्टिंग का और शौक जागा तो बैरी जौन से मनोर बाचपई के साथ एक्टिंग भी सीगी इसके बाद सरकस फौजी जैसे सीरियल्स में काम मिल गया रील में रोमान्स का ज अपनी दोस्त से गौरी को फोन करवाते और गौरी से बाच करते हैं गौरी और शारुख खान दोनों एक साथ घूमते फिरते दीरे दीरे वे नजदीक आया इधर वे इस दोरान टीवी सीरियल भी कर रहे थे गौरी को उनका एक्टिंग करना ज्यादा पसंद नहीं था वे कहती दी कि कोई धंग का काम करो प्यार जब आगे बढ़ा तो दोनों के भीज धर्म का मामला भी सामने आगे शारुख मुस्लिम परिवार से थे और गौरी ब्रहमा ऐसे में जब शारुख गौरी के पिता से मिले तो अपना नाम अविमन्यू बताया इसके बाद उनके पित कान भी उनके पीछे मुंबई आ गए मगर उनको ये नहीं पता था कि वे मुंबई में कहा रहती वे कई दिनों तक गौरी को यहां वहां ढूंदते रहें पैसे नहीं थे तो इस्टेशन में रात गुजारी शारुख गौरी के प्यार में इतना पागल थे कि वो किसी भी कोड़े होकर अपने दोस से बोले देखना मैं एक समय में इस शहर में राज करूँगा और ऐसा हुआ भी मगर उससे पहले उनकी लाइफ में बहुत कुछ हुआ एक दिन ऐसे ही समंदर के पास वे गौरी को ढूंड रहते क्योंकि गौरी को समंदर के पास घुमना पसंद भ भी गई इसके बाद मुंबई में भी उनको काम मिलना शुरू हो गया और दिल्ली में भी काम करते रहें लेकिन इसी बीच उनकी मा का निधन हो गौरी से शादी भी करनी थी एक साथ कई उल्जनों के बाद वे दिल्ली से मुंबई शिफ्ट हो गया साल 1992 में आई फिल्म दिल आशना है साइन की ये प्रेक दिया था हेमा मालनी ने लेकिन शारुक की पहली रिलीज फिल्म थी इसी साल यानि 1992 में आई फिल्म दिवाना फिल्म में इंटर्वल के बाद आई शारुक खां को लोगों ने जब देखा तो लगा कि बॉल्ली शादी के लिए मनाने का काम करते रहें गौरी के मामा शारुक खान के फैन थे इससे शारुक खान को सपोर्ट मिला और गौरी के माता बिदा भी समझ गये कि अब कुछ होने वाला नहीं है और फिर उनको मानना पड़ा शादी पहले हिंदू रिती रिवास से हुई तो शार बौरी का नाम रखा गया आईशा है शारुक खान की जब शादी होई तो उनके पास पहनने के लिए सूट नहीं था तो वे फिल्म राजू बन गया जनल्टन मैन में पहने सूट को ही पहन कर शादी में आ गया है शादी के बाद एक दोस के घर छह मेहने तक रहें इसके बा अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी तो कमेंट करके जरूर बताइए साथ ही चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें ऐसे ही और वीडियो का नॉटिप्रिकेशन पाने के लिए बेल आपको पर टिक करें